Good morning children. Today we are going to see a new chapter number 17 is Tejal in Ahmedabad. यहाँ पे एक तेजल नाम की गर्ल्स है, वो अहमदाबाद सिटीज़ में आई है स्टूडेंट्स अपने मदर्स की ट्रीटमेंट के लिए। Let us see some paragraph. I came to Ahmedabad a month ago for my mother's treatments. तो तेजल जो है वो बता रही है कि हम अहमदाबाद आए हैं कुछ मंथ्स एगो, यानी कुछ महीने पहले हम अहमदाबाद सिटीज़ में आए हैं मेरी मदर्स की ट्रीटमेंट के लिए। My mother has been admitted in the hospitals, और जो मेरी मदर्स हैं, मेरी मम्मी हैं, उनको हॉस्पिटल्स में एडमिट किया है। द बिग सिटीज़ अहमदाबाद, यानी जो अहमदाबाद की सिटीज़ है वो क्या है स्टूडेंट्स? अहमदाबाद एक बिग सिटीज़ है। I have slowly got use to the cities. धीरे धीरे जो तेजल है, तेजल नाम की जो गर्ल्स है वो बता रही कि हम स्लोली स्लोली धीरे धीरे इस सिटीज़ में हम रहने लग गए हैं। I still remembers the day when my mothers and I got off the train at the Ahmedabad station. मुझे अभी भी वो दिन याद है जब मेरी मदर्स और मैं अहमदाबाद स्टेशन पर ट्रेन से उतरे थे। It was a so crowded. Crowded means भीड़ भाड़, जहाँ पे बहुत ही भीड़ भाड़ हो जाती है, जहाँ पे बहुत से मैनी पीपल्स इकट्ठे हो जाते हैं, साथ में होते हैं, टुगेदर होते हैं, तो वो, वो कैसा, अ, सीन होता है स्टूडेंट्स? क्राउडेड सीन होता है, वहाँ पे ज़्यादा भीड़ भाड़ हो जाती है, ठीक है। तो हम स्टेशंस पर जाते हैं तो वहाँ पे मैनी पीपल्स मिलते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे क्या हो जाती है? क्राउडेड हो जाते हैं, ठीक है, सब एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं, इसलिए वहाँ पे भीड़ हो जाती है। तो इट वाज सो क्राउडेड। तो तेजल बता रही है कि मुझे अभी भी वो दिन याद है जब हम रेलवे स्टेशन पर ट्रेन से उतरे थे और उस टाइम बहुत भीड़ थी। I quickly caught hold of my mother's hand. मैंने उस टाइम जल्दी से ही मेरी मदर्स का हाथ पकड़कर रखा था। I was thinking about how mama would, mama, sorry, mama would find us in the crowds. तो यहाँ पे इस पिक्चर्स में स्टूडेंट्स आप देख रहे हो कि किस तरीके से तेजल्स और उसकी मदर जो है वो अहमदाबाद रेलवे स्टेशन पर, अ, रेलवे स्टेशन से उतरी है और उसने क्या किया है, अपनी मदर्स का हैंड्स काउट करके रखा है, मीन्स पकड़ कर रखा है। तो आई वाज थिंकिंग अबाउट, जो तेजल है शी सेइंग दैट, वो कह रही है कि आई वाज थिंकिंग, मैं सोच रही थी कि about how mama would find us in the crowds. मामा किस तरीके से इस भीड़ वाले में, भीड़ वाली जगह पर हम लोगों को फाइंड कर सकेंगे, मीन्स ढूंढ सकेंगे। जस्ट देन, इतने में ही I heard someone calling loudly from behind Tejal Tejal. तो जैसे ही वो अपने मम्मा का हाथ पकड़ती है और सोचने लगती है कि किस तरीके से मामा हमें इस क्राउडेड एरिया में हमें पहचान पाएँगे और किस तरीके से हम लोगों को ढूंढ पाएँगे, तो इतने में पीछे से, बिहाइंड से, यानी पीछे से तेजल तेजल करके उसके मामा उसे कॉलिंग करते हैं, बुलाते हैं, जोर जोर से चिल्लाते हैं और उसे आवाज़ लगाते हैं, Tejal Tejal Tejal. I turn it back. तो फिर जैसे ही उसके मामा उसे तेजल तेजल करके बुलाते हैं तो ये क्या करती है तेजल गर्ल्स, वो बैक टर्न हो जाती है, यानी घूम जाती है। एंड there was मामा, और फिर उसे उसके मामा दिखते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से पिक्चर्स में देख रहे हो। ठीक है, ये जो उसके मामा है और तेजल को लाउडली कॉलिंग कर रहे हैं, तेजल तेजल तेजल, और फिर वो टर्न बैक करती है और अपने मामा को देखती है। We left the stations and we are soon on our way to Mama's house. हमने जल्द ही वो स्टेशन छोड़ा था, लेफ्ट किया मीन्स छोड़ा, and we are soon on our way to Mama's, और हम जल्द से ही हमारे मामा के हाउस में पहुँच गए। Students, now turn your page number 130, come, come on page number 130. तो 130 पेज नंबर ओपन करो, टर्न करो अपना पेज नंबर। वहाँ पे आप पिक्चर्स देख रहे हो स्टूडेंट्स। ठीक है, तो किस तरीके से तेजल्स और उसकी मदर्स मामा के हाउस पहुँचते हैं और वहाँ पे जाके मामा के हाउस में क्या-क्या होता है वो हम देखेंगे। Let us see some paragraph. But it was a very crowded everywhere. लेकिन सभी जगह पर क्या थी, क्राउडेड था। एवरीवेयर में सभी जगह पे, क्राउडेड मीन्स भीड़ थी। देयर वेयर मैनी हट्स, जैसे वो मामा के हाउस घर तक पहुँचते हैं तो सभी जगह उसे भीड़ दिखाई देती है। There were many huts lined up all along the narrow street. Street means जो गलियाँ होती है स्टूडेंट्स, ठीक है, जहाँ पे छोटी-छोटी टाउन होते हैं, नगर होते हैं, ठीक है, तो उनके जो टाउन्स होते हैं नगर्स में, तो उन नगर्स के अंदर, स्ट्रीट के अंदर, गली के अंदर, स्ट्रीट मीन्स गली के अंदर जैसे ही हम लोग जाते हैं तो वहाँ पे क्या होते हैं, यहाँ पे इस पिक्चर्स में आप देख रहे हो तो ये क्या है स्टूडेंट, छोटे-छोटे हट्स बने हुए हैं। ठीक है, ये हट्स है, हट्स में झोपड़ी टाइप घर बने हुए हैं। तो लाइन से तेजल देखती है कि जैसे ही वो स्ट्रीट में, यानी मामा के घर पहुँचने में जैसे ही वो गली के अंदर, स्ट्रीट के अंदर एंटर करती है तो उसे आसपास लाइन से बने हुए हट्स, हट्स दिखाई देते हैं। हट्स में से इस तरीके से झोपड़े वाले हाउस दिखाई देते हैं। We walked through the street to reach Mama's house. हम इस गली में से मेरे मामा के घर पहुँचे। मामा Mami and their two daughters and a son. जो मामा और मामी और उनके दियर मीन्स उनके टू डॉटर्स एंड सन, उनके दो लड़की और उनके बच लड़के, ठीक है। तो उनकी टू डॉटर्स और एक सन था, वो क्या थे? All live in one room, सारे कहाँ रह रहे थे? एक ही रूम में रह रहे थे, ठीक है। तो मामा मामी के जो भी टू बच्चे थे, डॉटर्स थे और सन थे, वो कहाँ पे रह रहे थे? Only in live in one room, एक ही रूम में रह रहे थे। Now, now means अब, I too live here with them, अब मैं भी उनके साथ इस रूम में रहने लगी हूँ। It is here that we sits, यहाँ पे हम देख सकते हैं students, we sit, sleep, cook and wash all in one rooms. तो तेजल बता रही है कि मामा मामी का जो घर था उसके अंदर ओनली वन रूम था और अब हम भी उनके साथ एक ही रूम में रहने लगे हैं। हम एक ही रूम में सीट करते थे, बैठते थे, स्लीप करते थे, मीन्स सोते थे, कुक करते मीन्स खाना बनाते थे एंड वॉश करते थे, ठीक है। तो वॉश मीन्स कपड़े धोना और बाथिंग करते थे, ऑल इन वन रूम, सभी चीज़ें हम एक ही रूम में रहकर करते थे। My house in the village also has only one room. तो तेजल बता रही है स्टूडेंट्स कि जो मेरा हाउस है गांव में, my house in the village means मेरा जो गांव में घर है वहाँ भी एक, एक ही रूम है, but we have separated places. Separated means अलग अलग, लेकिन वहाँ पे अलग अलग जगह है। प्लेसेस मीन्स जगह, सेपरेटेड मीन्स अलग अलग, लेकिन वहाँ पे अलग अलग जगह है for cooking and for bathing, खाना बनाने के लिए और नहाने के लिए, बाथिंग करने के लिए। We also have a courtyards outside. Courtyards means, courtyards means students boundary, आपके घरों के आगे, ठीक है, घरों के आगे, आगे की तरफ कॉर्टयार्ड्स बने होते हैं, आंगन बने होते हैं, ठीक है, बाउंड्रीज बनी होती है जहाँ पे बहुत सारी जगह होती है, उसे हम कॉर्टयार्ड्स कहते हैं, ठीक है, आंगन कहते हैं, और इंग्लिश में बाउंड्रीज है इसका सिमिलर मीनिंग, ठीक है। तो तेजल है वो बता रही कि मेरी विलेज में, मेरे गांव में भी हमारा हाउस है, उसमें भी एक रूम है, लेकिन कुकिंग और बाथिंग करने के लिए अलग-अलग जगह है। We also have a courtyard outside, और हमारा बाहर की तरफ एक कॉर्टयार्ड्स भी है, मीन्स आंगन भी है। नेक्स्ट वाटर, वाटर यानी अब वाटर की बात आती है, तेजल अब वाटर के बारे में डिस्कस करिए। Rutva, Mami and I get up at four o'clock every morning and go to the public tap. Public tap वो होता है स्टूडेंट जहाँ पर सभी लोग पानी भरते हैं, ठीक है। टैप मीन्स नल होता है, जहाँ पर एक ही नल होता है और वहाँ पे एक ही नल में से सभी उस नलों को यूज़ करते हैं, नलों के वाटर का पानी यूज़ करते हैं। तो रुतवा, मामी और मैं आई मिस मैं मिस तेजल बता रही है कि रुतवा मामी और मैं मॉर्निंग में रोज फोर ओ क्लॉक उठते थे और public tap to fill up waters और पब्लिक टैप पर जाते थे पानी भरने के लिए। ओ नो अरे नहीं you won't believe how many fights are there for water वहाँ पे आप बिलीव नहीं करोगे, विश्वास नहीं करोगे कि वहाँ पे पानी भरने के लिए कितनी फाइट होती थी। If we are just little late अगर हम थोड़ी ही देर हो जाती थी हमें then we are not able to fill a water for the day तो हम उस दिन हमें पानी नहीं मिलता था, यानी उस दिन हमें पानी नहीं भर सकते थे। अगर हम थोड़ी भी लेट हो जाते तो उस दिन हमें पानी नहीं मिलता था उस दिन के लिए। There is no tap in our house in the village too तो हमारे विलेज के अंदर जो भी हाउस था, वहाँ पे एक भी टैप नहीं था, एक भी नल नहीं था पानी के लिए। The pond in the village has a water और जो विलेज के अंदर पॉन्ड बना हुआ था, तालाब बना हुआ था, वहाँ पे वाटर था। It takes twenty minutes to walk to it तो उस पॉन्ड पर पहुँचने के लिए हमें ट्वेंटी मिनट्स लगते थे वॉक करते हुए, यानी पैदल चलकर हमें जाने में उस पॉन्ड तक वाटर भरने के लिए ट्वेंटी मिनट्स लगते थे। इन समर समर मीन्स गर्मियों में some time the water in the pond dries up गर्मियों के सीज़न में समर सीज़न में उस टाइम्स कुछ टाइम्स क्या होता था समर सीज़न में जो पॉन्ड के अंदर वाटर था, वो क्या हो जाता था ड्राइज अप हो जाता है मीन्स सूख जाता था। Then we have to walk for almost an hours to the river to get a waters फिर हम उस टाइम्स क्या करते थे, चल के जाते थे घंटों घंटों दूरों तक चल के जाते थे। हमें एक एक घंटा लगता था रिवर्स के पास पहुँचने में और फिर हमें वहाँ से हम अपना वाटर गेट करते थे, वहाँ से हम अपना वाटर लाते थे। वहाँ पे हमें रिवर्स में वाटर मिलता था। ओके स्टूडेंट्स तो ये पिक्चर्स में देख रहे हो यहाँ पे किस तरीके से फाइट हो रही है, क्योंकि यहाँ पे पब्लिक टैप है। पब्लिक टैप में क्या होता है, सभी पब्लिक उसे यूज़ करते हैं। यहाँ पे ओनली वन टैप है, किस तरीके से एक दूसरे से फाइटनेस कर रहे हैं, ये हमने इस पैराग्राफ में दिखा। Okay next video part two में हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में पार्ट टू डिस्कस करेंगे आगे के चैप्टर्स के बारे में। तब तक के लिए good bye students, stay at your homes and be healthy.